Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आप लोगों के लिए pick a card reading लेकर आई हूँ। अगर आप एक ऐसे रिलेशनशिप में हैं जहां पर आप अपने पार्टनर से एक्सपेक्टेशंस लगाए हुए हैं, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है, आपके पार्टनर क्या नेक्स्ट एक्शन लेने वाले हैं। सो, यहाँ पर पाइल सिलेक्शन के लिए दो ऑप्शन है। जिस तरीके से मैं आपको पाइल सिलेक्ट करने के लिए कहूँगी, आप प्लीज़ उसी तरीके से पाइल को सिलेक्ट कीजिएगा ताकि आप एनर्जी को अच्छे से समझ पाएँ। पाइल की सिलेक्शन आपको अपने नाम के फर्स्ट अल्फ़ाबेट से करनी है। आपके पार्टनर का नाम कौन सी पाइल में आता है, इससे इस वीडियो का कोई भी लेना देना नहीं है। सो, यहाँ पर ये दो पाइल सिलेक्शन ऑप्शंस हैं आपके पास। तो पाइल नंबर वन में है A B C D I J K L Q R S W X and pile number two में है E F G H M N O P T U V Y Z. तो आइए जानते हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है आपके लिए क्या एनर्जी निकल कर आती है। आइए जानते हैं कि आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा। आपके पार्टनर क्या नेक्स्ट एक्शन लेने वाले हैं आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर। आइए जानते हैं आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है। आपके पार्टनर क्या नेक्स्ट एक्शन लेने वाले हैं, आइए देखते हैं। तो पहला कार्ड है सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, यहाँ पर टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड है, the hermit का कार्ड है, यहाँ पर पेज ऑफ कप्स का कार्ड है, एस ऑफ वैंड्स का कार्ड है। The next card over here is the Emperor का कार्ड है। The next card over here is the World का कार्ड है। The next card over here is six of wands का कार्ड है and bottom of the deck पर नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है। सो, जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा, बड़े ध्यान से समझिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग जो एनर्जी निकल कर आई है, ठीक है। सो, यहाँ पर पहले मैं आपको आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइंस के बारे में बताना चाहूँगी। यहाँ पर जो आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइंस मुझे नज़र आ रहे हैं वो है Aries, Leo, Sagittarius, then is your Scorpio, Cancer, Pisces, then is Aquarius, Gemini, Libra, एंड सबसे कम यहाँ पर कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस है। सो, जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, आइए अब डिटेल में बात करते हैं कि Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर the world का कार्ड है। देखिए, आपके पार्टनर इस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा अंदर से पैशनेट हैं आपको लेकर एक्शन लेने के लिए, इस रिलेशनशिप के लिए एक्शन लेने के लिए। आपके पार्टनर को ऐसा महसूस हो रहा है कि डिले और पोस्टपोनमेंट की एनर्जीज हर बढ़ते दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं और अगर वो अपने इस रिलेशनशिप के अंदर कोई सकारात्मक बदलाव चाहते हैं तो उन्हें एक स्टेप तो लेना ही होगा। ठीक है। सो आजकल आपके पार्टनर आपके पास आने के बारे में सोच विचार कर रहे हैं। आपके पार्टनर आपके लिए एक्सप्लेनेशन इकट्ठी कर रहे हैं, किस तरीके से वो आपको अपने हालातों को एक्सप्लेन करेंगे, किस तरीके से वो आपको ये बताएंगे कि उनके साथ क्या हुआ, किस तरह से घटित हुआ, इसके बारे में आजकल आपके पार्टनर सोच रहे हैं। कुछ कुछ मूवमेंट्स उनके आपकी तरफ को भी बढ़ रहे हैं। आपके पार्टनर आपसे अपनी बातें कहकर ना अपनी ज़िंदगी में जो इमोशनल टर्मॉइल में वो हैं, उस इमोशनल टर्मॉइल को ख़त्म करना चाहते हैं। ठीक है। आपके पार्टनर ये नहीं है कि आप उन्हें एक्सेप्ट करें ही करें, ऐसा वो चाह रहे हैं, नहीं, वो ये चाह रहे हैं कि उनके अंदर जो गिल्ट की एनर्जीज है ना, वो आपके सामने अपने बातों को रखकर उस एनर्जी से बाहर निकल आए। उन्हें पता है कि जीवन के अंदर ये इमोशनल टर्मॉइल तभी खत्म होगा जब वो सच आपके सामने रखेंगे। ठीक है। तो आजकल आपके पार्टनर जो बेबी स्टेप्स है ना, वो इस डायरेक्शन में ले रहे हैं। बट आज के टाइम पर आपके पार्टनर की लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी चल रही हैं जो उन्हें बर्डन फील करवा रही हैं। आपके पार्टनर रिस्पॉन्सिबिलिटीज के तले दबे हुए हैं। यहाँ पर मैं मजबूरी का नाम नहीं लूंगी, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि उन्होंने क्रिएट कर ली हैं जिसकी वजह से उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है। उन्हें ये महसूस हो रहा है कि अब वो जो परिस्थितियां खड़ी कर चुके हैं उन परिस्थितियों से वो भाग नहीं सकते हैं। तो आपके पार्टनर के जो स्टेप्स हैं वो आपको उतने अच्छे से नज़र नहीं आ रहे हैं। आपके पार्टनर एक ऐसा वक्त आने वाला है जब अपने फीलिंग्स को, अपने हालातों को वो आपके सामने रखेंगे। वो इस चीज़ को तय कर चुके होंगे कि अब उन्हें आपके साथ बात करनी है। उस टाइम पर आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर एक ट्रिगर भी साथ में ही आएगा। तो जो ये आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन है ना, इसके साथ साथ कोई और भी एनर्जी चल रही है। आपके पार्टनर की एनर्जी में वो एनर्जी थोड़ी बहुत पिक हो रही है।
Aapke Partner का Next Action ये है कि वो आपसे अपने जो भी हालात हैं उनके बारे में डिस्कशन करना चाहते हैं। और अगर आप उनसे ये पूछें कि उनकी क्या डिज़ायर है, सबसे बड़ी डिज़ायर क्या है, तो उनकी डिज़ायर यही है आज के टाइम पर कि जिन इमोशंस को उन्होंने आपसे छीना, जिन इमोशंस को उन्होंने आपको जीने नहीं दिया, उन इमोशंस को आपको वापस लौटाना। Aapke Partner पहले मटीरियलिस्टिक हो सकते हैं, पहले उनके नेचर में ये चीज़ होगी कि वो थोड़े बहुत मटीरियलिस्टिक होंगे, लेकिन आज के टाइम पर मुझे ऐसा नज़र नहीं आ रहा है। Aapke Partner किसी भी मटीरियलिस्टिक एनर्जीज में नहीं है। जब आपके पार्टनर आप तक पहुंचने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएंगे, हो सकता है कि वो कन्वर्सेशन को इनिशिएट भी कर दें, तब आपके पार्टनर की डायरेक्शन चेंज होगी। अभी हाल फिलहाल में तो आपके पार्टनर आपकी तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और ये जो स्टार्ट है ना वो इन्हें स्मूथ नहीं मिलने वाली है, वो ट्रिगर्स के साथ मिलेगी और उस टाइम पर आपके पार्टनर की एनर्जी इमीडिएटली चेंज हो जाएगी। आज के टाइम पर आपके पार्टनर आपके साथ जो आपकी कंप्लेंट है ना कि इन आउट करते हैं मैम, हमें बीच में लटका कर रखा है, कभी बात करते हैं कभी बात नहीं करते हैं, हमें तो समझ ही नहीं आ रहा है वो जीवन में करना क्या चाहते हैं। तो ये वही एनर्जी है। आपके पार्टनर जैसे ही आपके साथ बातचीत अपनी इनिशिएट करेंगे या आपकी तरफ बढ़ जाएंगे कम्प्लीटली, तो आपके पार्टनर की एनर्जीज के अंदर चेंज होगा। आपको आपके पार्टनर के अंदर ईगो नज़र आएगी, गुस्सा नज़र आएगा, एटीट्यूड नज़र आएगा और आप ये कहेंगे कि मैम हमारे पार्टनर की एनर्जीज के अंदर तो कोई बदलाव ही नहीं है, वो हमसे प्यार नहीं करते हैं, ये तो सिर्फ आप ही बताती हैं कि वो हमसे प्यार करते हैं। ये जो चेंज है ये उस पॉइंट पर आने वाला है जब वो आपके साथ टॉकिंग टर्म्स में आने की कोशिश करेंगे या फिर उन्होंने वो जर्नी को इनिशिएट करने के लिए निन्यानवे परसेंट मेहनत कर ली होगी। ठीक है, सो, यहाँ पर उसके बाद आपके पार्टनर अकेले में इस रिश्ते के बारे में सोचते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। वो अकेले में बैठकर सोचेंगे कि इस रिश्ते में वो क्या कर सकते हैं, इस रिश्ते में किस तरह के हालात बन रहे हैं और वो करने क्या जा रहे थे और वो कर क्या रहे हैं। तो आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा आइसोलेटेड उस टाइम पर महसूस करेंगे। एंड यहाँ पर सिक्स ऑफ वैंड्स का कार्ड है। आज के टाइम पर जब आपके पार्टनर आपके बारे में सोच रहे हैं ना, तो उन्हें इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है कि लोग क्या कहेंगे, दुनिया क्या कहेगी, समाज क्या कहेगा। लेकिन इस पॉइंट पर आकर जब उन्हें आपके सामने अपनी सारी चीज़ें रखनी होंगी, उस टाइम पर आपके पार्टनर का थॉट प्रोसेस बिल्कुल चेंज हो जाएगा। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि ये सिर्फ एक्शन की एनर्जीज, जो ये कार्ड्स है ना, ये मैं बहुत कम पुल करती हूँ, ये रीडिंग मैं बहुत कम बनाती हूँ कि आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। उसका रीज़न ये है क्योंकि आपके पार्टनर के नेक्स्ट एक्शन के साथ बहुत सारी एनर्जीज और भी एसोसिएटेड होती हैं।
आपके पार्टनर तो बहुत बार ट्राई करते हैं आपसे कनेक्ट करने की, अपनी बातों को आप तक बताने की, लेकिन वो एनर्जीज मटीरियलाइज ही नहीं हो पाती हैं। आप उस एनर्जी को देख ही नहीं पाते हैं क्योंकि किसी और की एनर्जीज आपके पार्टनर के साथ चल रही हैं। आपके पार्टनर आज के टाइम पर भी किसी और की एनर्जीज में हैं, ये चीज़ यहाँ पर देखी जा सकती है। सो, आइए अब हम इस डेक से देखते हैं कि Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा। आइए जानते हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है, Aapke Partner Ka Next Action क्या होगा। तो पहला कार्ड है the rebel का कार्ड है। The next card is schizophrenia का कार्ड है। The next card is the outsider का कार्ड है। The next card is integration का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर कंपैरिजन का कार्ड है। सो, आइए अब हम दूसरे डेक से देखते हैं कि Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है। Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है एक्सचेंजिंग गिफ्ट्स का कार्ड है। The next card over here is a leg up का कार्ड है। The next card over here is thinker का कार्ड है। The next card over here is unfinished symphony का कार्ड है। And bottom of the deck पर नो प्लेस लाइक होम का कार्ड है। सो, Aapke Partner के नेक्स्ट एक्शन की एनर्जी में एक चीज़ बहुत अच्छी नज़र आ रही है कि आपके पार्टनर जो भी थर्ड पार्टी लिमिटेशंस लगाने की कोशिश कर रही है उस लिमिटेशन को रिटेलिएट कर रहे हैं। आपके पार्टनर अपने आप को किसी की एनर्जी में बंधने नहीं देना चाहते हैं। एटलीस्ट उन्हें इतनी अवेकनिंग है कि उन्हें कोई आगे की ओर बढ़ने से रोकता है। तो आपके पार्टनर आज के टाइम पर इस रिलेशनशिप के लिए बहुत ज़्यादा रिबेलियस है। आप तो अपने घर में बैठकर ये चीज़ सोच रहे हैं कि आपके पार्टनर आपको भूल गए हैं, आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर कोई और पर्सन है और आपके पार्टनर उस पर्सन के साथ खुश है, लेकिन एक फाइटिंग एनर्जी मुझे आपके पार्टनर की एनर्जीज में नज़र आ रही है। यहाँ पर स्किज़ोफ्रेनिया का कार्ड है। आपके पार्टनर आज के टाइम पर भी क्यों आगे की ओर नहीं बढ़ जाते हैं, उसका रीज़न ये है कि वो आपके प्यार को नहीं भुला पा रहे हैं। आपने तो ये बात मान ली है, आप तो ये चीज़ सोचते हैं कि आपके पार्टनर आपको भूल गए हैं, आपके पार्टनर को आपसे बिल्कुल प्यार नहीं है। ये आपका वहम है और वहम का कोई इलाज नहीं होता है। आपके जो पार्टनर हैं वो आज भी अपने पास्ट की एनर्जीज, मतलब आपके साथ अपने आप को कनेक्टेड महसूस करते हैं और उनके पास्ट में वो वापस आना चाहते हैं, मतलब उस पास्ट की एनर्जी को जीना चाहते हैं। अगर इतना ही उनके लिए आसान होता आपको बुलाना तो फ्यूचर में ये थर्ड पार्टी उनके साथ ही है तो आगे मूव कर जाते।
बट आपके पार्टनर यहाँ पर मुझे बीच में ही, बीच मझधार में फंसे हुए नजर आ रहे हैं और इस वजह से आपके पार्टनर को ये रियलाइज हो रहा है कि जो अच्छा रिश्ता आपका उनके साथ था उस रिश्ते से वो खुद ही बाहर निकल आए हैं और अब ये दरवाज़ा उनसे खुल नहीं रहा है। उस रिश्ते में अबंडेंस है, उस रिश्ते में प्रॉस्पेरिटी है, उन्हें उस रिश्ते की ओर बढ़ना है, उन्हें उस रिश्ते को जीना है और आपके पार्टनर इस ताले को खोलने की कोशिश कर रहे हैं। आपके पार्टनर ट्राई कर रहे हैं अपने एंड से जो कुछ हो सकता है वो कर पाए। और आप में से कई लोगों के पार्टनर तो ऐसे होंगे जो सिर्फ इस दरवाजे को धक्का मारते जा रहे हैं, उन्हें ये नजर ही नहीं आ रहा है कि इस पर ताला तो किसी और ने लगाया है। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपके पार्टनर हैं वो इस रिश्ते में एक इंटीग्रेशन की एनर्जीज लेकर आना चाहते हैं, मतलब रीयूनियन। आपके पार्टनर आपके साथ अपना रीयूनियन गो थ्रू करना चाहते हैं, इस रिश्ते को बैलेंस में लेकर आना चाहते हैं। ये उनका नेक्स्ट एक्शन मुझे नजर आ रहा है। वो कालचक्र में परिवर्तन लेकर आना चाहते हैं और वो भी अपने एक्शन से लेकर आना चाहते हैं, क्योंकि आज के टाइम पर आपके पार्टनर बहुत ही ज़्यादा कंपैरिजन की एनर्जीज में है। आपके पार्टनर को ये नज़र आ रहा है कि आज उनका जीवन सूखा हुआ, इस सूखे हुए पेड़ की तरह बनता जा रहा है। मैच्योरिटी तो उनमें आती जा रही है, लेकिन जो फर्टिलिटी होती है, जो अबंडेंस होती है, जो प्रॉस्पेरिटी होती है, वो उनकी लाइफ से चली गई है और वो कहीं पास्ट में ही रह गई है। सो, जो आपके पार्टनर हैं वो एक कंपैरिजन की एनर्जीज में है आज के टाइम पर, और ये कंपैरिजन उन्हें स्ट्रेंथ देता है। ये कंपैरिजन आपके पार्टनर को ये सिखाता है कि उन्हें आपके साथ अपने जीवन को व्यतीत करना है, इसीलिए वो एक्शन लेने के लिए अग्रसर हैं, इसलिए आपके पार्टनर एक्शन लेना चाहते हैं। ठीक है, सो आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन इस रिलेशनशिप का रीयूनियन है, लेकिन उसमें आपके पार्टनर को चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जिनके पार्टनर्स कुछ हायर एनर्जीज आपकी साइड से उन्हें मिल रही होंगी और वो इस चैलेंज को भी पार कर जाएंगे और आपके साथ रीयूनियन एस्टैब्लिश कर सकते हैं। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने पार्टनर को एक नेगेटिव नज़रिए से देखना शुरू कर दिया। आप क्या अपने पार्टनर की एनर्जीज को बूस्ट करेंगे? तो जब ये ट्रिगर आएगा तो आपके पार्टनर जो हैं वो फिर लोअर एनर्जीज में चले जाएंगे। ठीक है, आज के टाइम पर जो आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन नजर आ रहा है वो ये है कि आपके पार्टनर अपने एनर्जीज को, अपने इमोशंस को आपसे एक्सचेंज करना चाहते हैं। वो आपको बताना चाहते हैं कि वो आपको लेकर क्या फील करते हैं, आपके साथ उनकी ज़िंदगी किस तरह की थी, आपने उनकी ज़िंदगी को कितना खूबसूरत बनाया और उन्हें आपके प्यार की रियलाइजेशन है। ये चीज़ें वो आपसे शेयर करना चाहते हैं।
लेकिन जब ये ट्रिगर आएगा ना, तब आपके पार्टनर और आप दोनों ही सोचते रह जाएंगे कि आपको तो इंट्यूटिवली फील भी हो रहा था कि आपके पार्टनर आपके पास आ रहे हैं, लेकिन फिर क्या हुआ ऐसा जो आपके पार्टनर एक सैड जोन में चले गए। ये सोचने पर आप मजबूर हो जाएंगे और आपके पार्टनर ये सोचकर हैरान होंगे कि उन्होंने इतनी कोशिश की आपके पास आने की, आपको अपने जज्बात बताने की, लेकिन ये क्या उनकी लाइफ की एनर्जीज क्रिएट हो गई कि आप आपके पार्टनर को अपना स्टेप बैक करना पड़ा। ठीक है, एंड वन मोर थिंग, आपके पार्टनर जिस तरह से अब एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं, ये एक्शंस वो निरंतर लेते रहेंगे, क्योंकि शायद आपके अंदर आपके पार्टनर को लेकर कुछ नेगेटिविटी होगी, लेकिन आपके पार्टनर इस बात को अब समझ पा रहे हैं कि जो आपका और उनका बॉन्ड है ना, ये बहुत ही सेक्रेड बॉन्ड है और इस बॉन्ड को वो जीना चाहते हैं, इस बॉन्ड को वो आपके साथ आगे बढ़ाना चाहते हैं। ये रिश्ता ख़त्म नहीं हुआ है, ये उनका पैशन है इस रिश्ते को लेकर, क्योंकि जो शांति का अनुभव वो आपके साथ करते हैं ना, ऐसा शांति का अनुभव उन्होंने आज तक किसी के साथ भी नहीं किया है। आपके पार्टनर को आपके साथ रहना आज के टाइम पर एक सपने जैसा लग रहा है और उस सपने को वो हर हालत में पूरा करना चाहते हैं, इसलिए आपको उनकी तरफ से इस तरह की एनर्जीज आज के टाइम पर महसूस भी हो रही होंगी कि आपके पार्टनर आपसे कॉल करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपको मिलना चाहते हैं, क्योंकि ये वाइब्स आज के टाइम पर आपके पार्टनर यूनिवर्स में सेंड कर रहे हैं। बट ये एक्शन उनका कंप्लीट नहीं हो पाएगा क्योंकि ट्रिगर साथ के साथ मिलेगा। अब आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो ये कहेंगे मैम आप यहाँ पर साथ में ही if and but बता रही हैं। देखिए, अगर मैंने आपको ये कह दिया कि आपके पार्टनर रीयूनियन की एनर्जीज की ओर बढ़ रहे हैं और वो आपके साथ रीयूनियन एस्टैब्लिश कर लेंगे, तो आप बाद में फिर इसी पोस्ट पर आएंगे और इसी वीडियो पर आएंगे और ये चीज़ कहेंगे कि मैम आपकी वीडियो सच नहीं है, क्योंकि यहाँ पर रीयूनियन एस्टैब्लिश नहीं होगा। यहाँ पर आपके पार्टनर को ट्रिगर्स मिलेंगे और दोबारा से वो लोअर एनर्जीज में जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपके पार्टनर की एनर्जीज मुझे समझ आ रही हैं वो ये हैं, अपनी तरफ से वो पैशनेट होकर आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन जिस थर्ड पार्टी के साथ वो हैं उस थर्ड पार्टी की तरफ से भी कुछ एक्शन इनिशिएट हो चुका है। ठीक है, सो आइए अब आपके पार्टनर की सोल से कुछ मैसेजेस देखते हैं आपके लिए। आपके पार्टनर की सोल आपसे क्या कहना चाहती है, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर, मुझे उस दर्द का एहसास है जो मैंने तुम्हें दिया है, I am sorry. आपके पार्टनर को उस दर्द का एहसास हो रहा है जो दर्द आपके पार्टनर ने आपको दिया है और वो इस चीज़ के लिए आपसे सॉरी मांगते हैं। I am not ready for the commitment right now, things don't favour me. ये चीज़ आपके पार्टनर को भी अंदर से पता है कि वो अभी के अभी आपको कमिटमेंट नहीं दे पाएंगे क्योंकि चीज़ें उन्हें फेवर नहीं कर रही हैं।
एक्शन लेना अलग बात है, एक चीज़ अपने अंदर से कॉन्शियस लेवल पर भी पता होती है कि ये चीज़ हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। Aapke Partner को इस बात की रियलाइजेशन हो रही है कि जो वो करना चाहते हैं वो शायद उसे अकम्प्लिश नहीं कर पाएंगे। The next is, मैं कहाँ स्टक हूँ, मैं खुद भी नहीं समझ पा रहा हूँ। Aapke Partner को भी ये चीज़ समझ नहीं आ रही है कि वो कहाँ स्टक है, ठीक है। The next card over here is, मेरी सिचुएशन को समझने की कोशिश करो, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। Aapke Partner को आपकी ज़रूरत है, वो ये चाहते हैं कि आप उनकी सिचुएशन को समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आपके बिना उनकी इस सिचुएशन को कोई भी नहीं समझ पाएगा। I promise you from bottom of my heart that I will never break your trust again. Aapke partner आपसे ये दिल से प्रॉमिस करते हैं कि एक बार अगर उन्हें आपकी लाइफ में आने का मौका मिलता है तो वो आपका ट्रस्ट दोबारा कभी भी नहीं तोड़ेंगे, ठीक है। The next card over here is, हमारे रास्ते शायद आज अलग हो गए हैं, पर मेरा दिल जानता है कि मंजिल आज भी सेम है और वो है एक दूसरे का साथ। देखिए जिस तरह से कार्ड्स भी निकल कर आए हैं, यहाँ पर Aapke Partner के बेस चक्रा से ही प्रॉब्लम नजर आ रही है, तो आगे बढ़ना तो बहुत दूर की बात है। तो Aapke Partner ये फील कर रहे हैं कि वो जानते हैं कि आज आपके और उनके रास्ते अलग हो गए हैं, बट मंजिल आपकी भी सेम ही है कि आप भी तो रीयूनियन चाहते हैं, ऐसा उन्हें महसूस होता है। सो, मैं हमेशा जब भी Aapke Partner के नेक्स्ट एक्शन की वीडियो बनाती हूँ, मैं आपसे एक चीज़ ज़रूर कहती हूँ कि इस एक्शन पर डिपेंड मत रहिएगा। कभी कभी ऐसा भी होगा कि ये एनर्जी आप फील कर रहे होंगे लेकिन आप इस एनर्जी को देख नहीं पाएंगे, क्योंकि Aapke Partner के एक्शंस अकेले सिर्फ इस चीज़ पर डिपेंड नहीं करते हैं कि Aapke Partner क्या एक्शन ले रहे हैं, उसके साथ थर्ड पार्टी एनर्जी भी जुड़ी हुई होती है। तो उस चीज़ के लिए भी प्रिपेयर्ड रहिए। जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, देखिए Aapke Partner इस टाइम पर पैशनेट हैं, उन्हें जुनून है आपका, उन्हें इस रिश्ते को साबित करना है, लेकिन बहुत सारी ब्लॉकेजेस के साथ घिरे हुए हैं। अगर ये ब्लॉकेजेस ना होती तो Aapke Partner को ये ट्रिगर ना मिलता, ये जो ट्रिगर उन्हें मिलने जा रहा है वो ट्रिगर उन्हें ना मिलता। सो, अगर आप चाहते हैं कि Aapke Partner के साथ आपका रीयूनियन हो तो आप अपने पार्टनर की एक्शन की एनर्जी पर डिपेंड मत कीजिए। अपने पार्टनर के लिए, अपने इस रिलेशनशिप के लिए एक रीडिंग लीजिए, उनकी ब्लॉकेजेस को चेक कीजिए, आपको समझ आ जाएगा कि कहाँ गलती हो रही है एंड अकॉर्डिंगली आप रेमेडीज़ गो थ्रू कर सकते हैं। कोई हीलिंग का प्रोसेस है तो वो आप गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ अपनी रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप के थ्रू कर सकते हैं या मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। सो, आइए अब हम इस डेक से जानते हैं कि जिन्होंने अपना हीलिंग का प्रोसेस मेरे साथ गो थ्रू किया है, Aapke Partner Ka Next Action आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर क्या होगा, आइए जानते हैं। Aapke Partner Ka Next Action आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर क्या होगा। सो, पहला कार्ड निकला तो है, लेकिन एनर्जी हाई होने की वजह से ये नीचे ही गिर गया है। That is seven of wands का कार्ड है। The next card over here is three of pentacles का कार्ड है। The next is page of swords का कार्ड है। The next card over here is queen of pentacles का कार्ड है। And bottom of the deck पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। Aapke Partner Ka Next Action, जिन्होंने अपना हीलिंग का प्रोसेस मेरे साथ गो थ्रू किया है, वो ये रहने वाला है कि आपके पार्टनर अभी एक्चुअली अगर आपके केस में घर की थर्ड पार्टी है तो उसके ऊपर इस तरह से रिलाई कर रहे हैं कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को अभी भी कन्विंस करने की कोशिश करेंगे। अगर बाहर की थर्ड पार्टी है तो आपके पार्टनर का इस थर्ड पार्टी के साथ जो कनेक्शन है वो कमजोर हो जाएगा। आपके पार्टनर अभी भी इस थर्ड पार्टी के साथ किसी लड़ाई झगड़े की एनर्जीज में है और ये कनेक्शन यहाँ पर मुझे कमजोर होता हुआ नजर आ रहा है। आपके पार्टनर आपके ट्रस्ट बैरियर्स को लोअर डाउन करने की कोशिश करेंगे। उन्हें पता है कि अब आप उनके ऊपर उस तरह से ट्रस्ट नहीं करते हैं जिस तरीके से आप उन पर पहले ट्रस्ट किया करते थे। तो इस एनर्जी बैरियर को, इस ट्रस्ट बैरियर को आपके पार्टनर मुझे यहाँ पर लोअर करते हुए नजर आ रहे हैं। वो आपको कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि अब वो किसी भी भ्रम में नहीं है। आपके पार्टनर आप समझते हैं, आपको समझते हैं, इस रिश्ते को समझते हैं, तो आपके पार्टनर आपके सामने अपने जज्बातों को तो रखेंगे ही, लेकिन उनकी जो अप्रोच है वो बहुत ही सेंसिबल मुझे यहाँ पर नजर आ रही है। कोई हेस्टी डिसीजन नहीं आपके पार्टनर बनाने वाले। इस थर्ड पार्टी को सेटिस्फाई करके, मतलब इस थर्ड पार्टी को ये पता होगा कि अब आपके पार्टनर वापस नहीं आएंगे, इस तरह से इस थर्ड पार्टी को सेटिस्फाई करके आपके पार्टनर मुझे आपकी तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। ये रहने वाला है आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए, जिन्होंने अपना हीलिंग का प्रोसेस मेरे साथ गो थ्रू किया है। सो, बहुत ही खूबसूरत एनर्जीज हैं, किसी भी चीज़ के लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपने उस टाइम पर अपने पार्टनर का साथ दिया जिस टाइम पर वो बहुत ही ज़्यादा लोअर एनर्जीज में थे और चैलेंजेस से घिरे हुए थे, तो ये रिजल्ट तो आपको मिलना ही है। सो I hope जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also.
अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जिससे कि आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में आसानी होती है और वहाँ पर मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो। उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसे सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So now let's see for pile number two, जिन्होंने ये वाली पाइल चूज़ की है। आइए जानते हैं कि Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा। जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, आइए जानते हैं कि Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है। आइए जानते हैं for pile number two people, Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा। आइए देखते हैं। सो, यहाँ पर किंग ऑफ वैंड्स का कार्ड है, थ्री ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, यहाँ पर एट ऑफ कप्स का कार्ड है। The next card over here is knight of cups का कार्ड है। The next card is nine of wands का कार्ड है। The next card is strength का कार्ड है। The next card is ten of pentacles का कार्ड है। The next card is ace of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर the star का कार्ड है। सो, जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, सबसे पहले मैं आपको आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइंस के बारे में बताना चाहूँगी। यहाँ पर मुझे आपके पार्टनर के जो ज़ोडिएक साइंस नज़र आ रहे हैं वो है Capricorn, Virgo, Taurus, then is Aries, Leo, Sagittarius, then is Scorpio, Cancer, Pisces and बहुत कम यहाँ पर एक्वेरियस, जेमिनी, लिब्रा है। सो, आइए अब हम डिटेल में बात करते हैं कि Aapke Partner Ka Next Action आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है। देखिए, यहाँ पर मुझे आपके पार्टनर आपसे इमोशनली डिटैच होते हुए नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि उन्होंने बहुत ज़्यादा टाइम एक्शन लेने में लगा दिया है और जब उन्होंने एक्शन लिया तो उन्हें उस तरह का कोई अप्रोप्रिएट रिजल्ट भी नहीं मिला। इस वजह से यहाँ पर आपके पार्टनर इमोशनली इस रिलेशनशिप से खुद को डिटैच करते हुए आगे की ओर बढ़ने वाले हैं। और सिर्फ यही कारण नहीं है कि वो सैड हैं इस वजह से इस रिलेशनशिप से आगे की ओर बढ़ रहे हैं, बल्कि अब आपके पार्टनर को इस बात की रियलाइजेशन है कि उनके आसपास के ही कुछ लोग हैं जो आपको उनकी ज़िंदगी में नहीं रहने देना चाहते हैं। आपके पार्टनर ने इस रिलेशनशिप के लिए डिफेंसिव होकर देख लिया है, उन्हें कुछ भी हासिल नहीं हुआ। इस रिलेशनशिप में आपके पार्टनर ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया है। अब आप कहेंगे मैम आप तो हमारे पार्टनर की साइड ले रहे हैं, हमारे पार्टनर ने थोड़ी ना सफ़र किया है, सफ़र किया है तो हमने किया है, हमने बहुत ज़्यादा पेन एक्सपीरियंस की है। लेकिन जैसे ही उन्होंने आपको तकलीफ़ दी, उन्होंने आपके साथ अपना बॉन्ड ख़राब किया, साथ के साथ ही उनका कर्मा उन तक वापस आया है। आपके पार्टनर को आज के टाइम पर रियलाइजेशन है कि आप किस दुख से गुजरे हैं, उन्होंने आपको कितनी पेन दी है, उनकी वजह से आपने अपने जीवन के अंदर कितना ज़्यादा सफ़र किया है। आपके पार्टनर उस सारी पेन से गुजर रहे हैं। आपके पार्टनर उस सारी पेन को एक्सपीरियंस भी कर रहे हैं और आज के टाइम पर बार बार एफर्ट्स लगाने के बावजूद भी वो आप तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। इस चीज़ में उन्हें बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है, फ्रस्ट्रेशन होती है कि कितना आसान था पहले आपको कॉल करना, मैसेज करना, अपने दिल की बात बताना, आपसे लड़ना, लेकिन आज के टाइम पर वही चीज़ें उनके लिए कितनी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो गई हैं। आपके पार्टनर ये जो उनका नेक्स्ट एक्शन नज़र आ रहा है ना, इससे पहले अभी रिसेंट में उन्होंने एक एक्शन और लिया था, लेकिन उस एक्शन में वो सक्सेसफुल नहीं हुए हैं। आपके पार्टनर आपकी तरफ प्रपोजल के लिए बढ़ रहे थे, लेकिन आपकी लाइफ में उन्हें ये बात का एहसास हुआ कि आपने अपनी ज़िंदगी में मूव ऑन कर लिया है, इसलिए आपके पार्टनर ने अपने इमोशंस को दबा लिया, अपने इमोशंस को पीछे की ओर खींच लिया। आपके पार्टनर ने ये चीज़ इम्पॉर्टेंट नहीं समझी कि आप तक उनके इमोशंस पहुँचे। आपके पार्टनर आपसे डायरेक्शन चेंज कर चुके हैं, ये एक्शन वो ऑलरेडी ले चुके हैं। आपके पार्टनर मेच्योरिटी के साथ आगे की ओर बढ़ रहे हैं। मैं ये बात जानती हूँ कि शायद आपकी ज़िंदगी में इस टाइम पर कोई नहीं है, लेकिन आपके पार्टनर से अगर उनका पॉइंट ऑफ व्यू पूछा जाए तो एक बहुत ही सुलझा हुआ जवाब देंगे कि वो आपकी ज़िंदगी को ख़राब नहीं कर सकते हैं, वो अपने मतलब के लिए आपके जज्बातों के साथ नहीं खेल सकते हैं। अगर आपने अपने जीवन में किसी और को चूज़ कर लिया है तो वो आपकी खुशियों को आपसे नहीं छीनेंगे। पहले भी उन्होंने यही किया है, आपसे आपकी खुशियाँ छीनी हैं और उन्हें कोई हक नहीं बनता है आपको दुख देने का। तो यहाँ पर आपके पार्टनर आपसे डायरेक्शन चेंज कर चुके हैं। आपके पार्टनर एक्चुअली ये जो सब कुछ देख रहे हैं ना, ये किसी इन्फ्लुएंस की वजह से है, ये आपके पार्टनर की अपनी एनर्जीज नहीं है। आपके पार्टनर आपसे भी तो पूछ सकते थे कि आपकी लाइफ के अंदर कोई और तो नहीं है, आप उनसे झूठ ना बोलते because आपको उनसे कुछ गुस्सा भी है तो आप गुस्से में ही चाहे कुछ भी होता आप उन्हें डायरेक्टली बोल देते, लेकिन आपके पार्टनर ने ऑलरेडी पूरी स्ट्रेंथ के साथ एक बार कोशिश कर ली है आप तक आने की। आपके पार्टनर ने पूरी कोशिश की आप तक अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करने की, लेकिन आपके पार्टनर को बदले में सिर्फ यही चीज़ नज़र आई है कि आप अपनी लाइफ के अंदर खुश हैं, स्टेबल हैं, तो उन्हें आपकी लाइफ के अंदर इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, उन्हें आपकी ज़िंदगी को बर्बाद करने का कोई हक नहीं है। आपके पार्टनर एक बात की वजह से और ज़्यादा मजबूर है, उन्हें जो भी थर्ड पार्टी है उनकी ज़िंदगी के अंदर उसे भी हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट देनी ही पड़ेगी, क्योंकि आपके पार्टनर उस थर्ड पार्टी के साथ अपनी लाइफ का कुछ एक गलत डिसीजन बना बैठे हैं और अब आपके पार्टनर को उस डिसीजन के साथ ही आगे बढ़ना होगा। ये आपके पार्टनर की एनर्जीज में नज़र आ रहा है। आपके पार्टनर से इस थर्ड पार्टी को कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर हो रहा है, लेकिन आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। वो आपको आपके जीवन का प्यार, आपके जीवन के रिस्पेक्ट देने आपकी लाइफ की ओर बढ़ रहे थे, लेकिन तभी कुछ ऐसी चीज़ें घटित हो चुकी हैं जिसकी वजह से आपके पार्टनर ने स्टेप बैक कर लिया। मैं ये नहीं कहूँगी कि आपने कुछ गलत किया, हो सकता है आपने कुछ भी गलत ना किया हो, लेकिन वो हालात इस तरह के क्रिएट कर दिए गए हों जिसमें ये चीज़ साबित हो चुकी हो कि आपके जो पार्टनर हैं वो अब आपकी लाइफ में कोई अहमियत नहीं रखते हैं। इस वजह से अब आपके पार्टनर आपसे दूर जाने का निर्णय बना चुके हैं और वो धीरे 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 आपसे इमोशनली डिटैच हो रहे हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि कंप्लीट डिटैचमेंट हो चुकी है, बट अब जो एनर्जी क्रिएट हो रही है ना आपके रिलेशनशिप के लिए, ये इरिवर्सिबल एनर्जीज हैं। हो सकता है कि आपको लेकर जो भी उनकी मिसकंसेप्शन है उसके बाद आपके पार्टनर ये फैसला बना लें कि उन्हें इस थर्ड पार्टी के साथ ही आगे बढ़ना है और इस थर्ड पार्टी को आपके पार्टनर स्टेबल कमिटमेंट दे दें, तब भी आप कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके पार्टनर का जो फैसला होगा वो एक आखिरी फैसला टाइप होने वाला है और उसकी वजह से आप अपने जीवन के अंदर बहुत ज़्यादा सफ़र करेंगे। आपके पार्टनर की ये जो मिसअंडरस्टूड एनर्जीज हैं वो आप दोनों के बीच में एनर्जी गैप की वजह से हैं।
यहाँ पर मुझे Aapke Partner आपसे दूर जाते हुए नेक्स्ट एक्शन में नज़र आ रहे हैं। Aapke Partner अब पुरानी चीज़ों को डिस्कस करना नहीं चाहते हैं। वो ये चाहते हैं आप भी अपने जीवन के अंदर खुश रहें और आपको खुश देखकर वो अपने जीवन के अंदर खुश हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि आप अपनी लाइफ के जिस भी पाथ में हैं वहाँ पर आप खुशी खुशी आगे बढ़ रहे हैं, तो आपकी खुशियों को डिस्टर्ब करने का उन्हें कोई हक नहीं है और उन्हें ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। इस वजह से Aapke Partner के नेक्स्ट एक्शन में मुझे यहाँ पर आपसे उनकी दूरियाँ नज़र आ रही हैं। वो मुझे आपकी तरफ बढ़ते हुए बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे हैं। ठीक है, तो ये एनर्जी है यहाँ पर, ये है Aapke Partner का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए। सो, आइए अब हम दूसरे डेक से देखते हैं कि Aapke Partner का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है। Aapke Partner का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा, आइए जानते हैं। Aapke Partner का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है। तो पहला कार्ड है यहाँ पर शेयरिंग का कार्ड है। The next card over here is exhaustion का कार्ड है। The next card over here is creativity का कार्ड है। The next card over here is slowing down का कार्ड है। And bottom of the deck पर इंटेंसिटी का कार्ड है यहाँ पर। सो, आइए अब हम दूसरे डेक से देखते हैं कि Aapke Partner का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा। आइए जानते हैं Aapke Partner का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है। आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर हैप्पी हैप्पी का कार्ड है। The next card over here is a change in the wind का कार्ड है। The next card over here is loyal heart का कार्ड है। The next card is treasure island का कार्ड है। बॉटम ऑफ the deck पर वाई का कार्ड है यहाँ पर। सो, जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, Aapke Partner ने हाल फिलहाल में ये कोशिश की कि वो अपने जज्बात आपसे शेयर कर पाएं। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें अभी कंप्लेंट होगी कि Aapke Partner ने अभी रिसेंटली आपके साथ इन आउट किया है। वो पहले आपके पास आए, उसके बाद दोबारा से आपसे दूर चले गए। और कुछ लोग ऐसे हैं जो मेरी इस बात से एग्री ही नहीं करेंगे कि मैम उन्होंने अपने जज्बातों को हमसे कुछ भी शेयर करने की कोशिश नहीं की है, वो हमसे कोई बात नहीं करना चाहते थे, ना उन्होंने पास्ट में कोई बात की है, ना वो उन्होंने आज प्रेजेंट में हमारे साथ कुछ भी शेयर करना ज़रूरी समझा है। एक्चुअली Aapke Partner ने हिम्मत की है। कई लोगों के पार्टनर्स की जो एनर्जीज है वो इतनी हाई थी कि Aapke Partner आपसे बात कर पाए, और कई लोगों के पार्टनर की एनर्जीज इतनी लो थी कि Aapke Partner आपको बता ही नहीं पाए कि वो आपकी तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन जब वो आपकी तरफ बढ़े तो Aapke Partner को वो कंफर्टेबल जोन महसूस नहीं हुआ।
उन्हें आपके अंदर बदलाव महसूस हुए। ये बदलाव आपके अंदर नहीं है, ये आपके पार्टनर के अंदर है। तो अब आपके पार्टनर का जो नेक्स्ट एक्शन मुझे नज़र आ रहा है वो ये है कि वो आपके और अपने रिश्ते के लिए अब चीज़ों को स्लो डाउन करने वाले हैं। वो अब थक चुके हैं इस चीज़ से, इस रिश्ते के लिए भागते भागते। मुझे पता है आप उनसे ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं, बट अगर आप उनकी सिचुएशन पर खड़े होकर देखें तो शायद आपको उनकी फ्रस्ट्रेशन समझ आएगी, वो क्यों अपनी ज़िंदगी में इतने ज़्यादा एग्जॉस्टेड महसूस कर रहे हैं। तो अब मुझे आपके पार्टनर आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए कुछ भी खास एक्शन लेते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। जो उनकी इंटेंसिटी थी, जिस इंटेंसिटी के साथ वो आपकी तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे थे, अब वो उतने ही इंटेंसिटी से आपसे दूर जाते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर सिर्फ आपके पार्टनर का दिमाग चल रहा है ऐसा मैं यहाँ पर नहीं कहूँगी। आपके पार्टनर किसी और की एनर्जीज में है और ये जो थर्ड पार्टी है आपके पार्टनर को जो दिखाना चाहती है आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर, ये थर्ड पार्टी दिखाने में कामयाब हुई है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप पर गिव अप करते हुए नजर आ रहे हैं। जी हाँ, ये है राइट वर्ड अगर मैं कहूँ तो। आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन ये है कि वो इस रिलेशनशिप पर गिव अप करने वाले हैं। वो अब इस रिलेशनशिप को और ज़्यादा नहीं निभाने वाले हैं। आप कहेंगे मैम उन्होंने तो बहुत पहले ही गिव अप कर दिया था। आप दोनों का जो ये सेपरेशन जोन आया था ये आप दोनों के लिए इसलिए नहीं आया था कि आप लोग इस रिलेशनशिप से गिव अप करें, बल्कि इसलिए आया था ताकि आप अपने इस रिलेशनशिप को और गहराई से समझें। लेकिन ना आप समझ पाए ना आपके पार्टनर समझ पाए, और अब ये रिलेशनशिप एक इरिवर्सिबल एनर्जीज की ओर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से आप दोनों एक दूसरे के लिए अब तरसने वाले हैं। अभी के टाइम पर तो आपने भी अपने आप को शायद बहुत ज़्यादा मजबूत कर रखा होगा कि फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपके पार्टनर इस टाइम पर क्या कर रहे हैं, बट यहाँ पर सच ये है कि आपके पार्टनर ने अपनी क्रिएटिविटी के साथ इस रिश्ते को ठीक करने की कोशिश की है, जिसके अंदर वो इतनी बुरी तरह से नाकामयाब हुए हैं कि आपके पार्टनर अब नेक्स्ट कोई एक्शन नहीं लेना चाहते हैं। और यहाँ पर मैं कहूँगी, मैं कभी भी ये जो नेक्स्ट एक्शन की वीडियो है वो फ्रीक्वेंटली नहीं बनाती हूँ, क्योंकि मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि आपके पार्टनर के नेक्स्ट एक्शन के साथ किसी और की एनर्जीज भी जुड़ी हुई होंगी। यहाँ पर जिस थर्ड पार्टी के साथ आपके पार्टनर हैं उस थर्ड पार्टी की एनर्जी भी आपके पार्टनर के नेक्स्ट एक्शन को हमेशा अफेक्ट करती है। और यहाँ पर तो आपके पार्टनर जो नेक्स्ट एक्शन ले रहे हैं वो इस थर्ड पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर इस एक्शन को ले पाएंगे, आपसे वो दूर हो पाएंगे, क्योंकि इस एनर्जी के अंदर ये थर्ड पार्टी इंटरफेयर नहीं करेगी। ये थर्ड पार्टी तो ऑलरेडी पहले से ये चीज़ चाहती थी कि आपके पार्टनर आपसे दूर हो जाए, और अब आपके पार्टनर ने ही अंदर से इस रिलेशनशिप को सरेंडर कर दिया है। आप इस रिलेशनशिप को सरेंडर ही करते आए हैं। अब आपके पार्टनर ने भी इस रिलेशनशिप में हिम्मत छोड़ दी है और उन्होंने ये चीज़ डेस्टिनी पर छोड़ दी है कि अगर भगवान ने आप दोनों का साथ लिखा होगा तो आप दोनों एक दूसरे के साथ हो जाएंगे, अगर नहीं लिखा है तो वो इस चीज़ में आप कुछ नहीं कर सकते हैं।
Aapke Partner बहुत हैप्पीली आपकी तरफ को बढ़ रहे थे, वो आपके साथ अपने रिलेशनशिप को सुधारना चाहते थे, वो आपके साथ अपने इस रिलेशनशिप को मजबूत बनाना चाहते थे, आपके सामने अपने हाल व्यक्त करना चाहते थे, अपनी कंडीशंस को आपके सामने खुलकर रखना चाहते थे, लेकिन हालात और वक्त दोनों ने ही उन्हें सपोर्ट नहीं किया और यहाँ पर आप दोनों के रिश्ते की एनर्जी ही चेंज हो चुकी है। तो आपके पार्टनर के एक्शन की एनर्जी तो चेंज होगी ही, आपके पार्टनर की एनर्जी में चेंज बाद में आया है, आपके पार्टनर के रिलेशनशिप के पर्सपेक्टिव में चेंज बहुत पहले आना शुरू हो गया था, ठीक है। और अब जिस तरह के चेंज की आप उम्मीद करके बैठे हैं ना कि ईश्वर कुछ चमत्कार करेंगे, आपके पार्टनर भी बस अब उस चमत्कार का ही इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन उतने टाइम में वो आपकी वेट नहीं करने वाले। आप में और उनमें ये फ़र्क ज़रूर रहेगा कि आपके पार्टनर आपकी वेट नहीं करेंगे, उन्हें ऐसा लगेगा कि अगर इस टाइम से पहले आप उनके जीवन में आ गए तो ईश्वर का ये इशारा होगा कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं। अगर आपका और उनका साथ नहीं लिखा होगा तो अब आप उनके जीवन में कभी भी नहीं आएंगे। उन्होंने बैलेंस करने की कोशिश की, लेकिन अब चीज़ें उन्होंने वक्त के सहारे छोड़ दी हैं। अब उन्होंने चीज़ों को बदलने के बारे में सोचना ही बंद कर दिया है। अब उन्होंने चीज़ों को let go करना सीख लिया है। आपके पार्टनर नेक्स्ट एक्शन में मुझे ये चीज़ करते हुए नज़र आ रहे हैं कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि आपने इस रिलेशनशिप में अपनी लॉयल्टी निभाई, ठीक है। आपके पार्टनर अपने पर्सपेक्टिव से भी ये बात जानते हैं कि उन्होंने आपके साथ भी लॉयल्टी निभाई है, लेकिन अब इस रिश्ते में कुछ इस तरह के हालात बनते जा रहे हैं जहां पर उन्हें खुद को साबित करने की ज़रूरत पड़ रही है, क्योंकि उनके एक्शन से आप अपने इस रिश्ते का फैसला करते हुए आए हैं। तो अब आपके पार्टनर आपके सामने अपने आप को साबित नहीं करेंगे। उन्हें ये बात पता है कि वो आपके प्रति लॉयल रहे हैं, उनका दिल जानता है, जो चीज़ें उनका दिल जानता है वो उस पर अडिग हैं, वो उसी पर ही अटल रहेंगे। आपके पार्टनर आपके सामने अपने जज्बातों को साबित करने के लिए अब कुछ नहीं करने वाले हैं। एंड यहाँ पर ट्रेजर आइलैंड का कार्ड है। आपके पार्टनर बहुत दिल से, बहुत मन से इस रिलेशनशिप के लिए फाइट कर रहे थे, लेकिन उन्हें जो दिखाया गया आपकी लाइफ को लेकर वो कुछ इस तरह का दिखाया गया जिसकी वजह से उन्हें ये महसूस हुआ है कि पता नहीं शायद वो भी आपको कभी अच्छे तरीके से समझ भी पाए हैं या नहीं समझ पाए हैं। तो यहाँ पर मुझे आपके पार्टनर ना आपके अगेंस्ट टर्न होते हुए नज़र आ रहे हैं और ये आपके पार्टनर की एनर्जीज नहीं है। आपके पार्टनर तो अगर खुली आंखों से भी किसी के साथ आपको देख लेते हैं तो वो चार बार आपसे पूछने की कोशिश करते हैं कि ये क्या हो रहा है, लेकिन अब आपके पार्टनर ने सुनी सुनाई बातों पर यकीन किया है।
या फिर कुछ वैसे अपने मन से एप्रीहेंशन की एनर्जीज को सच मान लिया है, उसकी वजह से आपके पार्टनर यहाँ पर मुझे आपसे दूरी बनाते हुए नजर आ रहे हैं। जो प्यार का पैगाम वो आपके लिए लेकर आना चाहते थे वो उससे आपसे दूर लेकर जाते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं। आपके पार्टनर अब इस रिश्ते की और कोई भी स्टेप नहीं लेंगे और अब आपके पार्टनर सवालों में घिर गए हैं कि उनकी लाइफ में आप क्यों आए, अगर आप उनकी लाइफ में आए तो आपके पार्टनर और आपका सेपरेशन क्यों हुआ, और अगर ये सेपरेशन हुआ भी तो आपने उन्हें इतना गलत कैसे समझा कि आपने अपने जीवन में किसी और पर्सन को जगह दे दी है। तो इस तरह की एनर्जीज में आपके पार्टनर एंटर कर गए हैं, तो इसकी वजह से अब यहाँ पर आपके पार्टनर मुझे कोई भी एक्शन लेते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। सो, आइए अब हम आपके पार्टनर की सोल से कुछ मैसेजेस देखते हैं आपके लिए। आपके पार्टनर की सोल आपसे क्या कहना चाहती है, आइए जानते हैं। आपके पार्टनर की सोल से कुछ मैसेजेस आपके लिए, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर पहला मैसेज है, मैं आज भी तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ, I love you. आपके पार्टनर आज भी आपसे बहुत प्यार करते हैं और ये कोई जेंडर बायस मैसेज नहीं है। अगर आपकी पार्टनर एक फीमेल है तो वो भी आपसे यही कहना चाहते हैं। बहुत झूठ बोले हैं तुमसे, पर अब एक ही सच मेरी ज़िंदगी है और वो ये है कि I love you. आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि हाँ, उन्होंने आपसे आज तक बहुत झूठ बोले हैं, बट अब एक ही सच उनकी ज़िंदगी है और वो ये है कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं। तुमसे दूर होकर भी मैं कभी तुमसे दूर हो ही नहीं पाया, I love you. आपके पार्टनर चाहे आपसे दूर हैं, लेकिन वो इंटरनली कभी भी आपसे डिस्कनेक्ट नहीं हो पाए, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं। और देखते हैं the next messages, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं किस तरह तुम्हारे सामने आऊँ मुझे समझ नहीं आता। आपके पार्टनर को रिग्रेट है जो कुछ भी उन्होंने किया है, वो बहुत शर्मिंदा है, वो किस तरह से आपके सामने आए ये चीज़ उन्हें समझ नहीं आती है। और देखते हैं, मुझे वो हर एक लम्हा याद आता है जो मैंने तुम्हारे साथ गुजारा है। आपके पार्टनर आपको बहुत मिस करते हैं, उन्हें हर एक मोमेंट वो याद आता है जो वक्त उन्होंने आपके साथ गुजारा है। मैं दिन रात सोचता रहता हूँ तुम्हारे बारे में। आपके पार्टनर आपके बारे में दिन रात सोचते रहते हैं, आप हमेशा उनके थॉट्स में रहते हैं। ठीक है, तो ये आपके पार्टनर की सोल से मैसेजेस हैं। देखिए, आपके पार्टनर आपको भूले नहीं है, या I love you I love you इतनी बार निकल कर आया है, लेकिन फिर भी आपके पार्टनर अब आपकी तरफ को कोई एक्शन नहीं लेने वाले हैं। इसके पीछे के कुछ कारण हैं और वो कारण इस रिश्ते की ब्लॉकेजेस हैं।
आप एक वक्त के दायरे में अब बंधते जा रहे हैं, आपके पास बहुत कम वक्त है जब आप अपने पार्टनर की एनर्जीज़ को रिवर्स कर सकते हैं, उन्हें अपनी एनर्जीज़ में लेकर आ सकते हैं और तब आपका और आपके पार्टनर का रीयूनियन हो सकता है। इस तरह से आपके पार्टनर का आपके साथ रीयूनियन नहीं होगा। आपने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा वक्त गंवा दिया है। अगर आप सच में अपने पार्टनर से प्यार करते हैं और उनके साथ जीना चाहते हैं तो आपको आपके पार्टनर की ब्लॉकेजेस को समझने की ज़रूरत है, ठीक है। और ब्लॉकेजेस को समझने के बाद आप उनके लिए कोई हीलिंग का प्रोसेस या कोई रेमेडीज़ गो थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप मेरे साथ अपनी रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप के थ्रू कर सकते हैं या मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। सो, अब जानते हैं जिन लोगों ने अपना हीलिंग का प्रोसेस मेरे साथ गो थ्रू किया है, आपके Partner का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या रहने वाला है। आपके Partner का नेक्स्ट एक्शन आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या होगा, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। The next card is two of wands का कार्ड है। The next card is five of pentacles का कार्ड है। Next card is the Hierophant का कार्ड है and bottom of the deck पर फाइव ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। सो, जिन्होंने अपना हीलिंग का प्रोसेस गो थ्रू किया है, आपके पार्टनर इस टाइम पर उस रिलेशनशिप में मेहनत करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया है और उनका नेक्स्ट एक्शन ये है कि आपके पार्टनर आपके लिए शादी का प्रपोजल बहुत जल्द लेकर आने वाले हैं। आपके पार्टनर इस टाइम पर आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपकी लाइफ के अंदर क्या चल रहा है वो ये सब कुछ जानने की कोशिश कर रहे हैं। आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन ये होगा कि वो फ्यूचर की प्लानिंग आपके साथ करेंगे और अब धीरे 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 आपके पार्टनर आपका ट्रस्ट जीतने की कोशिश करने वाले हैं। आपके पार्टनर को इस बात की रियलाइजेशन हो गई है कि उन्होंने आपका ट्रस्ट बहुत बुरी तरह से तोड़ा है और इस तरह से वो आपके जीवन में वापस नहीं आ पाएंगे, इसलिए वो अपने इस रिश्ते पर अपनी तरफ से मेहनत कर रहे हैं। आज के टाइम पर आप लोगों के बीच में थर्ड पार्टी एग्जिस्टेंस नहीं है। आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर थर्ड पार्टी की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। जो मेहनत करना इस रिलेशनशिप को लेकर वो ये है कि आपके जो पार्टनर हैं उन्होंने बहुत सारी गलतियां की हैं, वो उस गलतियों को सुधार रहे हैं और निरंतर आपको फॉलो करते जा रहे हैं। आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपकी लाइफ में कोई नया पर्सन तो नहीं आ रहा है। और यहाँ पर आपके पार्टनर अगर आपकी लाइफ के अंदर कोई और पर्सन हुआ ना तो उसको देखकर पीछे नहीं हट जाएंगे, वो अपना हक लेने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सो अपने इंस्टाग्राम पोस्ट, अपने फेसबुक पोस्ट को बड़े ध्यान से पोस्ट कीजिए। ऐसा ना हो कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा डिसहार्टन हो जाएं, लेकिन वो अपने हक के लिए ज़रूर फाइट करेंगे। सो, आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है जिन्होंने अपना हीलिंग का प्रोसेस गो थ्रू किया है। सो I hope जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है आपको आज की रीडिंग से बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिल गई होगी।
नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो। उस चैनल पर मैं Aapke Partner की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.